आप देख रहे हैं MNS NEWS, सच जरूरी है।
नमस्कार, MNS NEWSLIVE में आप सभी का स्वागत है। मैं हूं आपके साथ आंचल। आइए देखते हैं देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। मिजोरम में रेलवे का निर्माणाधीन पुल गिरने से 17 लोगों की मौत। मिजोरम के आइजोल से करीब 20 किलोमीटर दूर सैरांग में बुधवार को बड़ा हादसा हुआ है। यह रेलवे द्वारा बनाए जा रहे पुल का हिस्सा गिर गया, जिससे 17 लोगों के मारे जाने की खबर आई है। मारे गए लोग मजदूर थे। हादसे के वक्त मौके पर 25 से 40 मजदूरों के काम करने की जानकारी मिली है। पुल के 5 पिलर बने हैं। पिलर नंबर 3-4 के बीच का हिस्सा टूट गया है। हादसे की जानकारी मिलते ही प्रशासन ने राहत और बचाव अभियान शुरू कर दिया है। मलबे से लोगों को निकाला जा रहा है। घायलों को अस्पताल में भर्ती कराया गया है। रेलवे के सीपीआई ओ सब्यसाची डे ने बताया कि रेलवे अधिकारी घटनास्थल पर पहुंच गए हैं। पूर्वोत्तर सीमांत रेलवे के सीनियर अधिकारी भी घटनास्थल पर जा रहे हैं। हादसा सुबह करीब 11 बजे हुआ। कई लोगों ने मलबे में दबे होने की आशंका है। पुल आयोजकों को रेलवे कनेक्टिविटी देने के लिए बनाया जा रहा है। मिजोरम के मुख्यमंत्री जोरामथांगा ने हादसे पर दुख जताया है। उन्होंने ट्वीट किया, आइजोल के निकट सोरांग में निर्माणाधीन रेलवे ब्रिज ढलने से कम से कम 17 मजदूरों की मौत हुई है। बचाव कार्य जारी है। इस त्रासदी से बहुत दुखी हूँ। बचाव अभियान में मदद के लिए बड़ी संख्या में स्थानीय लोग सामने आए हैं। उनके प्रति आभार व्यक्त करता हूँ। आइए बढ़ते हैं अगली खबर की ओर। चोरों ने पहले ज्योतिष से निकलवाया मुहूर्त, फिर डाली 1 करोड़ की चोरी, हुए गिरफ्तार। एक तरफ उत्तर प्रदेश में पुलिस को पंचांग देखकर पुलिसिंग करने की सलाह दी जा रही है, तो वहीं दूसरी तरफ देश के चोर भी ज्योतिष पर भरोसा जता रहे हैं। महाराष्ट्र के पुणे से एक चोरों का एक हैरान करने वाला मामला सामने आया है। यहाँ चोरों ने चोरी करने से पहले एक ज्योतिष से संपर्क किया और इसके बाद करोड़ रुपए लूट लिए। ज्योतिष से मिलकर चोरी करने पहुंचे चोर। मामला महाराष्ट्र के पुणे के बारामती का बताया जा रहा है। यहाँ चोरों ने चोरी करने से पहले एक ज्योतिष से संपर्क किया और मुहूर्त निकलवाया। ज्योतिष के बताए समय पर चोरों ने घर में धावा बोल दिया और करोड़ों के सामान लेकर फरार हो गए। चोरी की जानकारी पुलिस को दी गई तो पुलिस ने जांच की और चोरों को पता चल गया और ज्योतिष भी पकड़ में आ गया।
पुलिस ने पांच लोगों को किया गिरफ्तार। चोरी की घटना की जानकारी पुलिस को मिली। जांच में चोरी में शामिल पांच लोगों को गिरफ्तार किया गया। चोरों के पास छिहत्तर लाख रुपए बरामद हुए। चोरों की वारदात में सचिन जगधाड़े, रायबा चौहान, रविंद्र भोसले, दुर्योधन उर्फ दीपक जाधव और नितिन मोरे शामिल थे। पीड़ित परिवार के मुताबिक घर से पंचानवे लाख रुपए नकद और 11 लाख रुपए गहने चोरी हुए थे। वहीं पुलिस का पूछताछ में सामने आया है कि चोरी ने चोरी करने से पहले एक ज्योतिष से संपर्क किया था। ज्योतिष के बताए समय अनुसार चोरों ने वारदात को अंजाम दिया था। पुलिस ने ज्योतिष को गिरफ्तार कर लिया। अब इस घटना को सुनकर लोग हैरानी जता रहे हैं। वहीं दूसरी तरफ उत्तर प्रदेश पंचांग देखकर पुलिस को पेट्रोलियम बढ़ाने की आदेश दिया गया है। यूपी डीजीपी ने बताया कि जज जब चांद रात में नहीं दिखाई देता तो चोरी डकैती करने वाले अपराधी सक्रिय हो जाते हैं और जब चांद दिखाई देता है तो इस तरह की घटनाएं कम होती है। कब चांद में दिखाई देगा और कब नहीं, इसे समझने के लिए यूपी डीजीपी ने अधिकारियों को पंचांग देखने की सलाह दी थी। अब आइए बढ़ते अगली खबर की ओर। दौसा ढोलपुर में चार इंच बारिश से सड़कें जम जलमग्न। मौसम विभाग ने इन जिलों के लिए जारी किया अपडेट। राजस्थान में 15 अगस्त के बाद से अब अच्छी बारिश हो रही है। मंगलवार को पूर्वी राजस्थान के राजधानी जयपुर और उसके आसपास के जिलों में तेज बारिश के बाद सड़कें दरिया बन गई है। कई जगहों पर आधा फीट तक पानी भर गया है। वहीं मौसम विभाग ने आज भी प्रदेश के कई जिलों में भा-, भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। मौसम विभाग केंद्र जयपुर की माने तो आज भरतपुर, धौलपुर, दौसा, करौली और अलवर जिलों में कहीं-कहीं भारी बारिश व अधिकांश भागों में कमजोर मानसूनी गतिविधियां दर्ज होने की संभावना है। वहीं 24 अगस्त को मानसून की ट्रक लाइन पूर्व हिमालय की तरफ शिफ्ट होने की राज्य में अधिकांश भागों में बारिश की गतिविधियों को कम होगी। आप हमारे चैनल को आपके मोबाइल पर भी देख सकते हैं। मोबाइल ऐप पर देखने के लिए प्ले स्टोर से MNS NEWS TV app download करें। इंस्टा लिंक, ट्विटर, हाइको, फेसबुक और कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हमारा चैनल उपलब्ध है। आप हमारे चैनल को लाइव भी देख सकते हैं W W dot M N S news dot com पर। फिलहाल वक्त हो चला है ब्रेक का, सो ब्रेक से लौटने के बाद देखिएगा देश और दुनिया की तमाम बड़ी खबरें। नमस्कार।
ये है MNS न्यूज नेटवर्क और आप देख रहे हैं MNS न्यूज।